वायनाड से राहुल गांधी करीब 3 लाख वोटों की लीड ले चुके हैं। हम बात कर रहे हैं इस समय देश के उन नतीजों की जिन पर सबको नजर है। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं नीरज मेहरा जी, मेरे वरिष्ठ सहयोगी, congress से हमारे प्रतिनिधि बैरवा साहब, संयोग जी। नीरज जी, अब जो आंकड़े आए, पहले तो रुझान थे, अब वो परिणाम में भी परिवर्तित हो गए हैं। राजस्थान से कई सीटें bjp के खाते में जा चुकी हैं, मात्र 3 सीट ऐसी हैं, दौसा, करौली, टोंक और करौली, हाँ 3 सीटें जहां पे 50,000 से कम की लीड है। इसके अलावा जो जीत अभी तक नहीं हुई है वहां पर 50,000 से ज्यादा की लीड है, करीब करीब 1 लाख वोटों की लीड है। अब क्या कहेंगे?
मैं राखी जी एक सेकंड, मैं बीच में बोलना चाह रहा हूँ।
जी जी जी
हम राजस्थान की तरफ आए, इससे पहले थोड़ा सा एक बार राहुल गांधी को डिस्कस कर लें, तो थोड़ा सा मन में थोड़ा सा ऐसा आ रहा था, तो मैंने कहा नीरज जी आए तो एक बार बात कर लें, जरूर है।
जी जी जी।
राहुल गांधी शायद मेरे ख्याल अगर मैं गलत नहीं हूं तो एक ऐसे लीडर होंगे जो राष्ट्रीय स्तर के लीडर हैं और एक साथ दो लोकसभा सीटों से चुनाव लड़ रहे हैं, अमेठी से भी लड़ रहे हैं और एक आपने केरला की कौन सी एक सीट
वायनाड।
वायनाड से जी
बताई वो मुझे एकदम नाम क्लिक नहीं कर रहा था। तो नीरज जी आखिरकार क्या विश्लेषण करेंगे, क्या इनको इस बात का भय पहले से था कि मुझे अगर दो सीटों से चुनाव लड़ें तो ही जाके मैं सेफ जोन में रहूंगा? और अमेठी से तो मेरे ख्याल है पोजीशन टाइट भी चल रही है अभी इनकी, जो स्मृति ईरानी के सामने,
बिल्कुल पीछे चल रहे हैं
देखिए संयोग भाई, जिस तरह से क्योंकि congress पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष है वो, तो और लगातार अमेठी से जीतते भी रहे हैं, और जिस तरह से अमेठी में पिछले लंबे समय से स्मृति ईरानी वहां पर सक्रिय है, मंत्री रहते हुए चुनाव हारने के बावजूद वो लगातार उस इलाके में बनी रही, लगातार लोगों की समस्याओं के साथ खड़ी रही और उनकी हर बात में उन्होंने राहुल गांधी पर प्रहार करने में कोई कसर नहीं छोड़ी।
जी।
पिछले 5 साल में वो सरकार, केंद्र सरकार में मंत्री होने के बावजूद शायद ही कोई ऐसा समय होगा जब उन्होंने राहुल गांधी पर निशाना नहीं साधा। तो लगातार उनके निशाने पर राहुल गांधी रहे, तो कहीं ना कहीं राहुल गांधी को इस बात का अंदेशा था कि हो सकता है जनता जनार्दन कहीं जो है अमेठी में भी उनके साथ कहीं उल्टा पुल्टा नहीं कर दे। तो इसीलिए राहुल गांधी ने बिल्कुल, देखिए इसको आप राजनीतिक कारण तो कह सकते हैं कि राहुल गांधी ने कहा कि मैं वायनाड की सीट से इसलिए लड़ रहा हूं कि ताकि उनको साउथ वालों को लगे कि नहीं congress पार्टी सबकी पार्टी है और वो उनके साथ है।
मतलब घबराए हुए थे, मतलब ये कह सकते हैं आप जी।
लेकिन कहीं ना कहीं उनको इस बात का अंदेशा था कि जिस तरह से आक्रामक रूप से शुरू से स्मृति ईरानी रही, तो स्मृति ईरानी आक्रामक रही और सेंटर में मिनिस्टर रहने के बावजूद भी उन्होंने कोई मौका नहीं छोड़ा, अवसर नहीं छोड़ा। जिस तरह से आपने चुनाव में देखा होगा पूरी तरह घेर कर रखा उन्होंने, प्रियंका गांधी को वहां पर जाना पड़ा, कई बार डटी रही और खुद राहुल गांधी को वहां पर रैलियां करनी पड़ी, जाना पड़ा। हालांकि अभी वहां मार्जिन बहुत ज़्यादा नहीं है दोनों के बीच में, कुछ भी हो सकता है, नतीजा कुछ भी रहे, लेकिन जो नतीजा होना चाहिए था कि जैसे एक तरफ से congress पीएम का उम्मीदवार बता रही है, जो सीधा सीधा पीएम को चुनौती दे रहा है, जो congress पार्टी की तरफ से पीएम का उम्मीदवार है, वो अगर इतने कम मार्जिन से वहां पर अभी हालांकि पीछे ही है अमेठी में, लेकिन उनको कहीं ना कहीं इस बात का डर जरूर होगा संयोग भाई कि एक सुरक्षित सीट और होनी चाहिए जहां से वो चुनाव लड़े, और वायनाड ऐसी सीट उन्होंने चुनी जो congress की मानी जाती थी परंपरागत रूप से, और congress पार्टी की टिकट पर वहां से चुनाव लड़ा।
जी
वहां से 3 लाख की जो लीड है वो साफ सी बात है कि वहां से वो चुनाव जीत रहे हैं। लेकिन अमेठी में जिस तरह का मार्जिन है, हालांकि अभी तय नहीं हुआ कि कौन जीतेगा कौन हारेगा, लेकिन वो लीड नहीं मिली।
सर, आगे पीछे की बात है, लेकिन नीरज जी बात सोचनी है कि अमेठी में भी अगर इस तरह पर इसमें 2000 से आगे 2000 से पीछे इस तरह चलेगा तो एक राष्ट्रीय अध्यक्ष, आप एक इतनी पुरानी बड़ी पार्टी के हैं और आपकी परंपरागत सीट है, आप उस सीट पर भी इस तरह की पोजीशन है, तो वो सोचने वाला विषय तो है ही कम से कम।
परंपरागत गांधी परिवार की सीट रही है ये।
बिल्कुल राखी जी, congress पार्टी को, जैसा मैंने पहले भी कहा, congress पार्टी को मंथन का, चिंतन का अवसर है, क्योंकि जिस तरह से congress पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष को ही नकारा अमेठी में, राजस्थान सहित तमाम हिंदी भाषी प्रदेशों में जहां पर congress पार्टी को
जी
सिर्फ एक पंजाब सर, एक पंजाब में, नॉर्थ
उम्मीद थी, देखिए
जी बिल्कुल।
इंडिया में कहूंगा, सिर्फ एक पंजाब ही एक ऐसा
तो मैं हिंदी,
जी
स्टेट है जहां पर congress थोड़ा कुछ अच्छा कर पाई है।
संयोग भाई, मैंने इसलिए हिंदी भाषी प्रदेश कहा है।
हाँ, मैं आपने सही
जी जी
और तो जिस तरह से 3 स्टेट में भी थोड़े दिनों पहले चुनाव में congress पार्टी को सफलता मिली थी, लेकिन अब जिस तरह से रिजल्ट आए हैं, परिणाम आए हैं, तो इससे साफ जाहिर है कि congress पार्टी को मनन करना चाहिए, विचार करना चाहिए कि कहीं ना कहीं गलती तो हुई है।
फरमाया, मैं उसमें नॉर्थ इंडिया जोड़ दिया मैंने इसके अंदर।
ऐसा नहीं है कि modi लहर चल रही थी देश में, modi लहर नहीं, modi की सुनामी चल रही है, सही बात है, लेकिन कहीं ना कहीं congress पार्टी का कहीं मुझे लगता है टिकट बंटवारा, कई स्थानों पर टिकटों का बंटवारा भी ठीक नहीं हुआ, कई स्थानों पर कुछ वर्गों की उपेक्षा का भी इनको खामियाजा भुगतना पड़ा, कई स्थानों पर हो सकता है congress की सरकार की कामकाज की परीक्षा भी हुई होगी। तो इन तमाम बातों पर congress पार्टी को सोचना होगा ताकि भविष्य में congress पार्टी फिर उठ खड़ी हो, क्योंकि ये जो नतीजे आए हैं congress के लिए उत्साहित करने वाले नहीं है। कहाँ तो congress पार्टी सरकार बनाने के लिए दिल्ली में डेरा डाल रही थी, सारे विपक्षी दलों को एकजुट कर रही थी, एक संगठन उनको लगातार डिनर डिप्लोमेसी चल रही थी, और कहाँ पे जो है आकर ये सिमट गए हैं। तो ये वाकई,
नीरज जी, 340 सीटों के ऊपर कब्जा जमाने की कोशिश कर रही है एनडीए, जिसके अंदर 280 से ज्यादा तो आप सोच सकते हैं।
तो यही तो बात है संयोग भाई कि क्योंकि
मेरा ख्याल है नीरज जी, अगर हम गलत नहीं होंगे तो ये तो 2014 की जो परफॉर्मेंस थी उससे भी बेहतर परफॉर्मेंस की किसके आंकड़े सामने आ रहे हैं अभी सामने।
उससे भी बेहतरीन रिजल्ट, बिल्कुल उससे भी बेहतरीन परिणाम आप कह सकते हैं। और देखिए, मौजूदा सरकार के पक्ष में अगर इस तरह का मैंडेट आता है तो वाकई में वो चमत्कारिक।
सर मैं आपकी माफी चाहूंगा, बीच में बात काट रहा हूं। तो इसका मतलब ये हुआ, जो जमहूरियत में, डेमोक्रेसी में एंटी इनकम्पेंसी की बात होती है जी, जो पार्टी या जो सत्ता पर काबिज रहता है वो उस दौरान उसके खिलाफ ऑटोमेटिकली एक एंटी वेव हो जाती है। पर ये तो मेरे ख्याल से यहाँ पर तो कुछ एंटी इनकम्पेंसी जैसी कोई चीज सामने नजर ही नहीं आ रही है। इसका मतलब तो
देखिए संयोग भाई, आपने राजस्थान विधानसभा के चुनाव देखा होगा, एक नारा लगा, vasundhara तेरी खैर नहीं, modi तुझसे बैर नहीं।
जी बिल्कुल
ये बिल्कुल वही सारी चीजें यहाँ पर।
और ये लोकसभा चुनाव में जब चुनावी रैलियां थी तब आपने जिन लोगों को congress के लिए वोट मांगते हुए देखा, वोट देते हुए देखा, वो लोग bjp के लिए वोट देने और bjp के लिए लॉबिंग करते हुए नजर आ रहे थे। तो कहीं ना कहीं आपको ये मानना पड़ेगा कि अब जो लोगों की जो भावनाएं, मतलब पार्टीगत मतदाता रहता था कि जमाने में कि वो पार्टी से बंधा हुआ, अब कुछ मतदाता ऐसे भी है जो स्वतंत्र रूप से अपने विवेक के अनुसार काम लेते हैं और वो उनको लगता है कि केंद्र में modi सरकार बेस्ट है, अच्छा काम कर रही है, जिस तरह के डिसीजन हुए और इतनी उनके खिलाफ जिस तरह का प्रचार प्रसार हुआ उसके बावजूद
सर, इसका मतलब नोटबंदी, नीरज जी, नोटबंदी या
बिल्कुल
जीएसटी।
जीएसटी ऐसे जो मुद्दे थे जिनको लेकर के मार्केट में बड़ी क्राइसिस सामने नजर आ रही थी, व्यापारी वर्ग परेशान था, विपक्ष उसको भुनाने में लगा हुआ
जी
देखिए, अगर सहयोग भाई व्यापारी वर्ग परेशान होता जीएसटी को लेकर, नोटबंदी को लेकर आम आदमी परेशान होता, तो फिर क्या ऐसे कारण है कि उन लोगों
था, तो प्रचंड बहुमत, प्रचंड बहुमत।
जी
ने modi सरकार को प्रचंड बहुमत दिया है।
नीरज जी, इसका मतलब ये नहीं, ये सारी जो बातें हैं सिर्फ विपक्ष की उठाई हुई थी, जनता ठीक है जी
देखिए, विपक्ष का काम है मुद्दा उठाना, और विपक्ष ने उठाया लेकिन जनता ने सिरे से खारिज कर दिया। ये परिणाम इस बात का द्योतक है, इस बात का दिखा रहे हैं कि जो मुद्दे उन्होंने उठाए, जो जीएसटी, जिस नोटबंदी को लेकर हवा खड़े करने की कोशिश किया, माहौल खड़े करने की कोशिश किया, उन तमाम लोगों ने उन बातों को सिरे से खारिज करते हुए modi को पूर्ण बहुमत दिया है।
जी
340 के लगभग उनकी सीटें आ रही है। तो साफ सी बात है कि जो मुद्दे विपक्ष ने उठाए उन मुद्दों को खारिज कर दिया।
जी
और जिस तरह के राखी जी मैंने पहले बताया था कि जिस तरह के व्यक्तिगत आरोप लांछन पीएम modi पर लगाया, शायद उनका भी एक प्रभाव जनता पर पड़ा, क्योंकि अगर यदि आप मेरे पर व्यक्तिगत आरोप प्रत्यारोप लांछन लगाएंगे, उंगली उठाएंगे, तो जो मेरे समर्थक होंगे, जो मेरे साथी होंगे, सहयोगी होंगे, वो डबल पावर से काम करते हैं।
जी बैरवा जी क्या कहेंगे आप इस मामले में, आपकी क्या राय है?
देखिए, व्यक्तिगत आरोप देश के प्रधान जो पद है उस पर लगाना किसी भी पार्टी का, अपोजिशन का या दूसरे दलों का, ये ठीक नहीं है।
जी जी
लेकिन मैं समझता हूं कि क्या नरेंद्र modi ने, उसकी सरकार ने 5 साल के अंदर जो काम किए, मैं कह सकता हूं सीबीआई के निदेशक को बर्खास्त किया रात को 12 बजे, जीएसटी का जो डिसीजन लिया वो भी रात को 12 बजे।
जी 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 जी।
नोटबंदी, जब नरेंद्र modi जी ने कहा था कि आतंकवादियों यानी कि टेररिस्ट गतिविधियों को रोकने के लिए हमें जो बड़े नोट है उसको बंद करने होंगे ताकि ये रुके, आतंकवादी गतिविधियां रुके, लेकिन 1000 की जगह ये 2000 का नोट लेके आए।
जी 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 जी
जो हमारे गांव में रहने वाले, खेत खलियान में काम करने वाले मजदूर लोग, जो हमारी महिलाएं, जो हमारी गृहिणी हैं, जो थोड़े थोड़े पैसे इकट्ठा करके हमने घरों में रखती थी, उन पैसों को इन्होंने नोटबंदी करके लाइन में लगवा करके लोगों से बैंकों में जमा करवा लिया। आज हमारा सारा का सारा जो गांव देहात, गरीब, मजलूम, पिछड़ा, कमजोर, वो सब आज खाली हाथ है।
जी।
वो कहीं न कहीं छोटी मार्केट, गांव के अंदर, कस्बों के अंदर जो बड़े बड़े वो हैं, धन्ना सेठ व्यापारी हैं या महाजन वर्ग है,
चलिए एक मिनट आपको रोकना चाहूंगी, एक खबर दे दूं, राहुल गांधी वायनाड से जीत गए हैं, उन्होंने जीत दर्ज कर ली है। अमेठी का बाकी है, लेकिन वायनाड से राहुल गांधी जीत गए हैं।
चलिए, कहीं ना कहीं तो उन्हें तसल्ली आई होगी कि मैं लोकसभा में पहुंच जाऊंगा।
तो वो जी जी वो जीत गए हैं, 3,92,282 वोटों से जीते हैं। करीब करीब 4 लाख वोटों से राहुल गांधी ने वायनाड से जीत दर्ज की है। जी बैरवा जी।
तो ये जो चीजें हैं, इनसे जो
लेकिन सबसे बड़ी बात बैरवा जी ये है, आप जो आरोप लगा रहे हो आपकी पार्टी पूरे 5 साल से लगा रही है और उसके बावजूद जनता ने क्या जनाधार दिया है, इससे साफ है कि जो आप लांछन आरोप लगा रही थी आपकी पार्टी, जिन मुद्दों को उठा रही थी, चाहे जीएसटी की बात आप कर रहे हो, नोटबंदी की बात कर रहे हो, मजलूम गरीबों की बात कर रहे हो, उन्हीं गाँवों में बम्पर वोट bjp को मिला है। लोग कह रहे थे भारतीय जनता पार्टी,
नीरज जी, ये अब कहने में, नीरज जी अब ये कहने में अब कोई अतिशयोक्ति नहीं है कि congress की कही हुई कोई बात का जनता पर कोई असर हुआ ही नहीं है, कोई असर नहीं हुआ है।
बिल्कुल क्या राजेंद्र जी।
ये जो बातें हैं, गांव का व्यक्ति सीधा सीधा अपना रोजमर्रा का जो जीवन है, चाहे वो छोटा घर का काम हो या उसके ब्याह शादी का काम हो या और दूसरे काम हो, सीधा सीधा वो महाजन के पास जाता है, वहां से वो कर्ज लेता है और उसके पीछे वो चलता है। यदि महाजन ने कह दिया कि आपको वोट यहाँ करना है तो वोट उसी के आधार पर होता है।
जी चलिए चलिए, मैं एक बार आपको रोकना चाहूंगी एक बार।
ये सबसे बड़ी बात है, सबसे बड़ी बात है ये। और दूसरा, कमजोर वर्ग के लोग, अल्पसंख्यक लोग डरे हुए हैं, डरे हुए हैं।
और जो सूचना और प्रौद्योगिकी, सूचना IT के जमाने में
मॉब लिंचिंग जितनी हुई इस देश के अंदर, गाय के नाम पर, हिंदू के नाम पे,
जहां ये एंड्रॉइड फोन घर घर, गांव गांव, ढाणी ढाणी तक पहुंच चुका है, सोशल मीडिया का इतना प्रभाव पूरे हिंदुस्तान के हर आदमी के ऊपर है, वहां पर कोई किसी इंसान का सिर्फ चंद रुपयों में माइंडसेट बदल दे, ये इतना आसान नहीं है बैरवा जी, ये आप भी जानते हैं।